मध्य प्रदेश के देपालपूर नगर में इन दिनों प्रसाशन की जो कार्य वही देखी जा रही है उस पर कहीं प्रशन चिन खड़े होते हैं क्योंकि जिस प्रकार प्रसाशन के आदेश पर काम करने वाले कोटवार देपालपूर के चमन चरा है आम रहागीर मोटर साइकल चालक एवं अन्य वहानों को रोग रहे हैं उससे ऐसा ही लगता है कि नियमों के धज्या उड़ रही हैं क्योंकि पूरे लॉगडाउन के दोरान भी इतनी सकती नहीं हुई जितनी सकती सोमवार को देपालपूर में देखने को मिली हाला कि प्रसाशन के कारेवाही से लोगों को समझना नहीं है लेकिन प्रसाशन के आदेश पर काम करने वाले कोटवार जिस तरह अनुशाशन हींता से नियमों को ताक पर रख कर काम करते नजर आए यह नजारा प्रसाशन के कारेप्रणाली पर सवाल खड़े करता है बड़ी संख्या में एकत्रित होकर कोटवारों द्वारा आम रहागीरों वो मोटर साइकल चालकों को रोपकर उनकी चाबिया निकाली गई तो कई ओके चलान काटे गई वहीं सवाल यह उठता है कि जिस तरह कोटवारों ने लोगों की गाडियां रोकी उन पर जपट कर चाबिय निकाली गई ऐसे में कई घटनाएं भी होते होते बच गई एक बाइक सवार तो बीच सडक पर ही गिर गया वहीं पीचे से बड़ा वाहन भी आ गया गनिमत यह रही कि कोई घटना घटते घटते रह गई कई गाडियों पर तो वाहन चालक हैलमिट लगा कर चला रहे थे जिनके साथ गर्वती महिलाएं भी थी उन्हें भी रोक कर उन्हें परेशान किया गया वहीं स्थान्य प्रसाशन द्वारा जिन दो पटवारियों की देख रेक में यह कार्य स्वापा गया था मौके पर इधर उधर नजर आए वहीं जब पूरे मामले पर मीडिया उनसे जानकारी लेने पहुंची तो मीडिया पर ही पटवारी सवाल या निशान करते रहे और मीडिया कर्मियों को ही नेतागीरी करने की बात भी कहडा ली उनसे जब पूरे मामले पर जानकारी लेने के लिए बात की गई तो उनका कहना था कि आप लोग नेतागिरी कर रहे हैं अब ऐसे में सवाल यह भी खड़ा होता है कि मीडिया अब किसी अधिकारी या कर्मचारी से कोई सवाल भी ना करे अगर करते हैं तो उन्हें नेता करार दिया जाता है वहीं पूरे मामले पर जब देपाल पूर तहसील डार बजरंग भादूर सिंग से बात की गई तो उनका कहना था कि ऐसी तो कोई बात है ही नहीं और मैं दिखाता हूँ अगर ऐसा कुछ पाया जाता है तो जांच अवश्य की जाएगी Bureau Report G News India